हेलो दोस्तों, मैं हूं फैयाज़ और आप देख रहे हैं Hindi Tech Videos. अगर आप वाकई यूट्यूब पे एजुकेशनल चैनल चला के या फिर आप पढ़ा के पैसे कमाना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, मैं यूट्यूब पे एजुकेशनल चैनल के वीडियो कैसे बनाते हैं इसके बारे में बताता हूँ और बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल तरीका बताता हूँ। और आज के इस वीडियो में मैं आपको एक इतना सिंपल तरीका बताऊँगा कि आप कॉपी पेस्ट करके अपने यूट्यूब चैनल के लिए एजुकेशनल वीडियो बना सकते हैं। सिर्फ कॉपी पेस्ट आपको करना है और आप एक कमाल का एजुकेशनल वीडियो बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें कैसी होती है, चलिए हम अपने लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं कि कॉपी पेस्ट करके कैसे एजुकेशनल वीडियो बनाई जा सकती है, जिसमें सिर्फ आपको 10 मिनट लगेंगे और आप आराम से एक बहुत ही कमाल का एजुकेशनल वीडियो बना लेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे। तो आ गए हम अपने लैपटॉप स्क्रीन पे। अभी आप स्क्रीन पे जो चीज़ देख रहे हैं ये बहुत ही कमाल की चीज़ है। ये एक टेम्पलेट है जिसके अंदर सिर्फ आपको अपने सवाल और जवाब कॉपी पेस्ट कर देने हैं और एक कमाल का एजुकेशनल वीडियो बन जाएगा। मैं इसका प्रीव्यू आपको दिखा देता हूँ। देखिए, एक बार जैसे एंटर बटन आप दबाते हैं यहाँ पे आपके सवाल आ जाते हैं, उसके चार यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं और फिर एक बार एंटर बटन आप दबाते हैं तो कौन सा आंसर राइट है वो यहाँ पे एक ग्रीन टिक से आपको दिख जाएगा। इसके अलावा जो सवाल आपने लिए थे अगर आप उसको एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे पेज है और आप अपने सवाल को एक्सप्लेन कर सकते हैं, या फिर उससे जुड़ी थोड़ी सी और जानकारी आप देना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये दो तीन कलर में है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, एक कलर तो अभी आपने देख लिया, ये दूसरा कलर है, बहुत ही कमाल का है। ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी बिल्कुल फ्री में। डिस्क्रिप्शन में Download का लिंक है, आप वहां से फ्री में Download कर सकते हैं। लेकिन वो फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगी और पासवर्ड कहां मिलेगा आपको, इसी वीडियो में मिलेगा। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा, बिना स्किप किए देखिएगा और पासवर्ड लेके जाइएगा। और ये भी बहुत ही कमाल का है, बहुत ही ज़बरदस्त कलर है। और एक कलर मैं और आपको दिखाऊंगा जो कि और भी कमाल का है, मेरा फेवरेट है। और एक बार देखिए, ये जो है ये मुझे बहुत ही पसंद है और आप देख सकते हैं कितना शानदार है। इसको कैसे एडिट करना है, सारी चीज़ें कैसी करनी है, इसी वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगा, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। देखिए, ये एक PowerPoint template है और इसे लैपटॉप और कंप्यूटर के लिए बनाया गया। हालांकि मुझे उम्मीद है कि ये मोबाइल में भी काम करेगा, लेकिन मैंने ट्राई करके देखा नहीं है, इसलिए मैं गारंटी से इस बात को नहीं कह सकता हूँ कि मोबाइल में चलेगा कि नहीं चलेगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये मोबाइल में चल जाएगा। तो आप लोग अगर चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर और लैपटॉप में तो बहुत ही आसानी से चलेगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो देखिए, जब आप इसे Download करके ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ये खुल जाएगा। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे ये तीन कलर तीन पेज दिख रहे हैं। आप चाहे तो इन तीनों कलर का इस्तेमाल एक ही वीडियो बनाने में कर सकते हैं, या फिर आप एक एक कलर के ऊपर एक एक वीडियो बना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब इसको एडिट कैसे करना है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। राइट आंसर पे जो ग्रीन टिक लग रहा है उस टिक को कैसे एडिट करना है, जैसे मान लीजिए कि आपका राइट आंसर सी है तो वहां पे ग्रीन टिक कैसे जाएगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए, सबसे पहले आपको अगर मान लीजिए कि आपने सवाल को यहाँ पे अपना सवाल लेना है तो आप सिंपली सवाल के ऊपर क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए दबा के पूरी चीज़ को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर डिलीट बटन दबा देंगे, वो चीज़ डिलीट हो जाएगी। अब आपने सवाल जहाँ भी लिख रखा है वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे आप पेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसके फॉन्ट के साइज़ को, फॉन्ट के कलर को और पूरे फॉन्ट को भी चेंज कर सकते हैं। देखिए, फॉन्ट के स्टाइल को या फिर फॉन्ट के कलर को या फिर फॉन्ट के साइज़ को चेंज करने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है जिसके साइज़ को आप कम करना चाहते हैं या उसके कलर को बदलना चाहते हैं या फिर उसके स्टाइल को बदलना चाहते हैं। तो मान लीजिए कि सवाल जो लिखा हुआ है उसके कलर को मैं चेंज करना चाहता हूँ, तो सबसे पहले मैं सवाल को सेलेक्ट कर लूंगा, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर सेलेक्टेड है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपके पास कलर का ऑप्शन आ जाएगा। अब इसमें से जो भी कलर आप लेना चाहते हैं उस कलर को आप यहाँ पे ले सकते हैं। जो भी कलर आप यहाँ पे लेना चाहते हैं उस कलर को आप यहाँ पे बहुत आसानी से ले सकते हैं। जिस कलर के ऊपर आप कर्सर लेके जाइएगा आपको उस कलर का प्रीव्यू यहाँ पे दिख जाएगा। आपको जो कलर यहाँ पे चाहिए वो कलर आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये ब्लैक सबसे अच्छा दिख रहा है तो मैं यहाँ पे ब्लैक ही रहने दूंगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं फॉन्ट के साइज़ को छोटा करना, जैसा कि आपका सवाल थोड़ा बड़ा हो गया, बॉक्स के बाहर जा रहा है, तो आप उसको थोड़ा फॉन्ट के साइज़ को छोटा करके आप उसको बॉक्स के अंदर ले सकते हैं। तो इसके लिए आप पूरे सवाल को सेलेक्ट कर ले और यहाँ पे देखिए 36 लिखा है, इसे क्लिक करें और यहाँ से आप जिस भी फॉन्ट के साइज़ को लेना चाहते हैं आप क्लिक करेंगे, आपका सवाल उतना छोटा हो जाएगा, यानी कि आपके सवाल का जो फॉन्ट है वो छोटा हो जाएगा। या फिर आप यहाँ से जो ये ए लिखा हुआ है इसे क्लिक करेंगे तो आपका फॉन्ट छोटा होता जाएगा और इसे क्लिक करेंगे तो आपका फॉन्ट बड़ा होता जाएगा। ये सेम चीज़ आपको हर फॉन्ट के लिए करना है। जैसे आप अगर आंसर के ऊपर जाते हैं तो इसे भी आप कंट्रोल ए दबा के पूरा सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे अगर आप जो टाइप करना चाहते हैं टाइप कर दीजिए, या फिर अगर आपने कहीं कुछ लिख रखा है तो वहाँ से आप यहाँ कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। और फॉन्ट के कलर को, साइज़ को और बाकी इसके चीज़ों को चेंज करने के लिए वैसे ही करेंगे जैसे कि हमने सवाल के लिए किया था। अब यहाँ पे राइट साइड में जो आपको ये स्क्वायर बॉक्स दिख रहा है, जो बड़ा सा बॉक्स दिख रहा है, जहाँ पे सवाल के जुड़े हुए पूरे डिटेल है, आप इनको भी आसानी से बदल सकते हैं। कंट्रोल ए दबा के डिलीट कर दीजिए और फिर जो भी आप यहाँ पे टाइप करना चाहते हैं टाइप कर दीजिए, या फिर अगर आप कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। देखिए, कॉपी पेस्ट आप कोई भी चीज़ करिएगा तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि वो कॉपीराइट फ्री चीज़ हो, यानी कि कोई ऐसा मटेरियल, कॉपीराइट जो मटेरियल हो उसको कभी भी आप कॉपी पेस्ट मत किया कीजिए। आप हमेशा कॉपीराइट फ्री चीज़ों को ढूंढिए और उनको ही आप कॉपी पेस्ट किया कीजिए। तो यहाँ भी आप इससे अपने सवाल से जुड़े हुए डिटेल यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके अलावा जो ग्रीन टिक है, जैसे मान लीजिए कि एक स्लाइड में आपका राइट आंसर ए है तो ठीक है, अगले स्लाइड में अगर आपका राइट आंसर बी है तो फिर कैसे करेंगे? आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, ग्रीन टिक को एक बार क्लिक करना है और इसे माउस क्लिक से पकड़ के रखना है और लाके बी के पास छोड़ देना है। ठीक इसी प्रकार अगर आपका आंसर सी है तो आप इसे सी के ऊपर छोड़ दीजिए, अगर आपका आंसर डी है तो आप इसे डी के ऊपर छोड़ दीजिए। तो मान लीजिए कि आपने 20 सवाल लेने अपने वीडियो में, तो सबसे पहले इस स्लाइड का 20 डुप्लीकेट बना लीजिए। डुप्लीकेट बनाने के लिए क्या करना होगा, लेफ्ट साइड में स्लाइड को क्लिक करिए और यहाँ पे राइट क्लिक करिए और फिर यहाँ पे डुप्लीकेट स्लाइड को क्लिक करिए, डुप्लीकेट हो जाएगा, या फिर कंट्रोल डी दबाइए, डुप्लीकेट होता जाएगा। तो आप 20 डुप्लीकेट स्लाइड बना लीजिए, उसके बाद बीसों स्लाइड को एडिट कर लीजिए, यानी कि उसमें अपने सवाल और जवाब लिख लीजिए। हर जवाब को राइट ऑप्शन जो भी है आप उस पे ग्रीन टिक रख दीजिए। जैसे पहले का ए है तो पहले पे ए पे रख दिए। मान लीजिए दूसरे स्लाइड का आंसर राइट आंसर सी है तो आप ग्रीन टिक को सी के ऊपर रख दीजिए। इस तरह से पूरी चीज़ कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, वीडियो कैसे बनाना है वो समझ लीजिए। देखिए, वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के Screen Recorder को ऑन कर लीजिए। Screen Recorder, जैसे कि अभी मेरे लैपटॉप और कंप्यूटर का Screen Recorder ऑन है। Screen Recorder ऑन करने के बाद से आपको क्या करना है, अपना माइक अपने लैपटॉप के साथ अटैच कर लेना है ताकि आपकी आवाज़ भी रिकॉर्ड हो। उसके बाद इस पूरे स्लाइड को फुल स्क्रीन मोड में प्ले कर लेना है। जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख लीजिए, यहाँ पे फुल स्क्रीन साइज में प्ले हो गया। अब यहाँ पे आपको एंटर बटन दबाना है, आपका सवाल आ जाएगा, आपके चार ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे आपको वॉइस ओवर करना, अपना सवाल पढ़ना है, अपने जवाब पढ़ने हैं और इसके बीच में अगर और कुछ बोलना चाहते हैं तो वो बोलना है। और फिर जैसे ही एक बार एंटर बटन दबाएंगे यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो राइट आंसर के साथ ही यहाँ पे जो आपने डिटेल लिखा था वो डिटेल भी आ जाएगा। तो इस तरह से एक सवाल आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपका दूसरा सवाल आ जाएगा और फिर एक बार एंटर बटन दबाएंगे तो दूसरा सवाल, उसके चार ऑप्शन आ जाएंगे। और फिर जैसे ही एक बार एंटर बटन दबाएंगे यहाँ पे उसका राइट आंसर आ जाएगा और राइट आंसर के साथ ही उसका डिटेल भी आ जाएगा जो भी अपने राइट वाले बॉक्स में लिख रखा था। तो इस तरह से आपने अगर 20 सवाल ले रखे हैं तो 20 बार आप अपने स्लाइड को प्ले कर लीजिए और पूरे स्क्रीन को रिकॉर्ड करके वीडियो बना लीजिए। वीडियो बनने के बाद आप उसको थोड़ी बहुत एडिटिंग कीजिए, यूट्यूब पर डालिए और अपने चैनल पे अपलोड करिए और इस तरह से आप एक बहुत ही कमाल का एजुकेशनल वीडियो बना सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसकी पासवर्ड की। इसका पासवर्ड क्या है? 12694। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।